नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का MRS Knowledge चैनल में तो आज की हमारी वीडियो होने वाली है कि हम वरम में इसी क्या सेटिंग करें जिससे हमारा गेर वाला शेटर आसानी के साथ बिलकुल इजली डाउन भी हो सके और उपर भी जा सके तो चलिए बात कर लेते हैं सबसे पहले आप इस वरम की बनावट को देखिए यह जो हमारा वरम बना हुआ है यह बिलकुल करेक्ट मेजरमेंट के साथ बना हुआ है मतलब कि इस वरम की यहां से यहां तक और यहां से यहां तक यहां से यहां तक मतलब चारो कोनों की जो इसकी दूरिया है वो बिलकुल बरा टित यह जो टित है यह टूटे हुए नहीं हुने चाहिए इन में कोई भी डेमेज नहीं होना चाहिए तो इस बात का आप ध्यान डगे तो यह तो हो गया इसकी बनावट की बात अब चली चलीए कर लेते हैं इसमें इसे क्या सेटिंग करें जिस से हम इसको हमारे वरम को के दिक नबते होती चिकने एकदम finishing से कटे हुए हैं तो दिकत कहां होती है कि यह बाले जो हमारे टिधक इनके बीच में यह बर लगी हुए है यहलकी से आपको लाल कलर में दिख रही है यह बर यह बर दिकत करती है तो आपको क्या करना है कि इस बर को hand narcark antibodies झीज़िन धार performers का चमक देख रहे हैं आप इसी चमक जब तक इसमें ना आ जाए तब तक आपको इसको घिसते रहना है क्योंकि अगर यह खुरदरा होगा तो यह हमारी घिरारी के साथ घर्शन पेदा करेगा जिससे हमारा शटर बहुत जाम चलेगा और आपको इसको बार-बार अप-डाउन कर कि इसको काटना पड़ेगा आपको इसको घिसना पड़ेगा आपको इसको घिरारी की मदश से तो होगा क्या कि हमारी घिरारी भी घिसेगी और इस बर की वज़े से हमारा शटर भी जाम चलेगा तो आप लोग इस बात का खास करके ध्यान रखें कि यह बर जो है इसको आप आप लोगों घिस लेना है हैंड गलाइंडर से और तब तक घिसना है जब तक इसकी चमक ना जाए यह बिल्कुल एक दम फिनिशिंग में ना जाए तो उम्मीद करता हूं आप लोग यह टिप जरूर अपनाएंगे जिससे आपका शटर फिरी चलेगा वीडियो पसंद आई ह तो लाइक की जगा धन्यवाद